हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं बच्चा जो है Breech पोजीशन में क्यों होता है, मतलब कि उल्टा बच्चा सीधा करने के कौन-कौन से तरीके होते हैं, क्या हम उल्टा बच्चे को सीधा कर सकते हैं, तो इसी के बारे में हम आज के वीडियो में जानने वाले हैं। वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है, वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। सबसे पहले हम बात करते हैं कि Pregnancy में जो है आपको जब आपकी शुरुआत की Pregnancy होती है तब आपको किन-किन बातों का ख्याल रखना है। जैसे कि बच्चा जो है आपका उल्टा क्यों हो जाता है, किस वजह से होता है और कब बच्चा जो है सीधा होता है। जैसे कि आपका जब बच्चा जो है आ, आ, सातवें आठवें नौवें महीने से ही आपका बच्चा जो है नीचे की साइड में ही है, आ गया है, या फिर आप बहुत ज़्यादा एक्टिव रहती हैं पहले से ही, तो बच्चा नॉर्मली आपका नीचे की साइड में ही रहेगा, मतलब आपका बच्चे का जो हेड है वो नीचे की साइड में रहेगा। अगर आपके बच्चे का हेड जो है वो नीचे की साइड में है तो आपकी नॉर्मली डिलीवरी नॉर्मल तरीके से हो जाएगी, कोई भी दिक्कत नहीं होगी, मतलब बच्चा सीधा होगा। लेकिन अगर उसी तरह से जैसे आपका बच्चा जो है वो ऊपर की साइड है, मतलब बच्चे का जो हेड है वो ऊपर की साइड है, तो आपकी Normal Delivery नहीं होती है। बहुत कम ऐसे चांसेस होते हैं कि Normal Delivery हो जाए, क्योंकि ऐसा होता है कि जब आपका बेबी का सर ऊपर की साइड होता है तो बेबी के जो पैर हैं नीचे की साइड होते हैं, तो पैर या तो बेबी कभी-कभी क्या होता है मोड़ के रख लेते हैं पैर, कभी-कभी बेबी जो है पैर ऐसे सीधे रखते हैं कि खड़े हुए हैं। तो जब Normal Delivery होती है तो ऐसा भी हो सकता है कि दोनों पैर एक साथ ना आए, और ऐसा भी हो सकता है कि एक पैर पहले आए बाहर, तो बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन हो जाती है। तो इस केस में ऐसा होता है कि बच्चा जो है Normal Delivery से नहीं हो पाता है, तो ऐसे में डॉक्टर आपको सिजेरियन की सलाह देते हैं। और नॉर्मली अगर आप चाहते हैं कि आपका बच्चा जो है वो सीधा मतलब Normal Delivery से ही हो और सिजेरियन ना हो, तो उसके लिए कुछ चीज़ें जो हैं आप पहले से तैयारी करेंगे तो आपका बच्चा जो है नॉर्मल होगा, Normal Delivery से होगा और सीधा टाइम से बच्चा जो है सीधा आ जाए। अब बच्चा, पहली बात तो हम बात करते हैं कि बच्चा उल्टा क्यों होता है, Breech पोजीशन में होता क्यों आखिर। इसके कारण कुछ ये भी होते हैं कि अगर आपके बच्चे मतलब जो एमनियोटिक फ्लूइड होता है वो अगर कम है तो बच्चा कई बार ऐसा होता है कि बच्चा घूम नहीं पाता है, पानी कम है तो बच्चा घूम नहीं पा रहा है, इसलिए बच्चा उसी पोजीशन पे रहता है। या फिर बच्चे का जो गर्भनाल जो होता है, मतलब जिस जो पुरैन बोलते हैं जिसको, वो अगर नीचे की साइड में है तो भी कई बार केस, इन केसेस में भी बच्चा जो है Breech पोजीशन में ही रहता है। तो इस वजह से ये कारण होता है कि बच्चा Breech पोजीशन में रहता है। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि बच्चा जो है Breech पोजीशन में ना रहे, सीधा रहे और आपकी Normal Delivery हो, तो उसके लिए कुछ चीज़ें आपको करनी है। जैसे कि आप अगर आपकी डिलीवरी में कोई भी कॉम्प्लिकेशन नहीं है, आपके कोई भी पहले सिजेरियन नहीं हुआ है, तभी आप ये चीज़ करिएगा, ठीक है। आपको क्या करना है, पट लेटना नहीं है, बैठना है पहले पैरों को मोड़ के और उसके बाद हाथों के थ्रू आपको मतलब सर तकिए पे रख लेना है और हाथ से थोड़ा सा उठाना है अपने आप को, कमर को, और पेट आपका नीचे की साइड में नहीं लगना चाहिए, ठीक है। इस तरह से अगर आप सातवें आठवें महीने से डेली करती हैं पाँच दस मिनट, तो इससे क्या होता है, बच्चे को घूमने में आराम मिलता है। बच्चा आसानी से जो है अगर उल्टा होगा तो वो घूम जाएगा, लेकिन ये आपको पहले से करना है। इसके अलावा कई चीज़ें ऐसी होती हैं, कई बार लोग सोचते हैं कि नहीं Pregnancy है तो हम रेस्ट करेंगे थोड़ा, तो ये गलती आपको नहीं करनी है। अगर आपकी Pregnancy में कोई कॉम्प्लिकेशन है, डॉक्टर ने आपको बताया रेस्ट करना, तो ही आप रेस्ट करिए, वरना आपको अपनी बॉडी को एक्टिव रखना है। जितना आप बॉडी को एक्टिव रखेंगे, वॉकिंग वगैरह करेंगे, घर के छोटे मोटे काम और थोड़ा सा एक्सरसाइज कर लीजिए, वॉकिंग कर लीजिए, जॉगिंग कर लीजिए, और थोड़ी बहुत सिंपल सी एक्सरसाइज होती है, डक्स डक्स एक्सरसाइज है, बटरफ्लाई एक्सरसाइज है, ये सारी एक्सरसाइज अगर आप करती हैं तो इससे क्या होगा, बॉडी आपकी एक्टिव रहेगी और आपका बच्चा जल्दी से नीचे आएगा, ठीक है, ऊपर की साइड नहीं रहेगा, Breech पोजीशन में नहीं रहेगा और आपकी Normal Delivery भी होगी। तो ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जो वो आपको करना है। इसके अलावा अगर जैसे आप थोड़ा सा वॉकिंग वगैरह भी करती हैं, इससे क्या आपका ब्लड फ्लो जो है वो तेज़ होगा, जिससे कि बच्चा जो है वो अच्छे से घूम फिर पाएगा, उसको नीचे Normal Delivery में भी आपको सहायता मिलेगी। और आपको अपनी डाइट में खाना पीना जो है अच्छे हेल्दी रखना है। वेट आपका बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ना चाहिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा वेट बढ़ जाता है, इसकी वजह से भी जो है बच्चा Breech पोजीशन में रहता है। तो आपको बहुत ज़्यादा वेट नहीं बढ़ाना है, दस से बारह किलो वेट बढ़ रहा है कोई दिक्कत नहीं, लेकिन इससे ज़्यादा नहीं बढ़ना चाहिए। अपनी डाइट में अच्छी हेल्दी चीज़ें खाइए, जितना हो सके लिक्विड चीज़ें खाइए, लिक्विड चीज़ें मतलब पीजिए, जूस वगैरह, दही छाछ वगैरह, ये सारी चीज़ें अपनी डाइट में ऐड करिए। तो ये चीज़ें जो हैं अगर आप करती हैं शुरू से ही तो आपका बच्चा जो है Breech पोजीशन से सही हो जाएगा, सीधा हो जाएगा। तो I hope कि ये वीडियो हेल्पफुल लगी होगी। वीडियो थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगा तो आगे शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर लीजिए।